तो देखो अगर प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखोगे तो ये रिवर बॉटम का प्रॉब्लम है और ये बेसिकली टू डायमेंशनल मोशन है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। Speed of a swimmer, swimmer मतलब वो होता है भाई जो नदी में कूदेगा, तैरेगा, ठीक है। Swimmer मतलब ये होता है जो नदी में जंप लगाएगा, स्विमिंग करने वाला है, ठीक है। तो जो स्विमिंग, जो स्विमिंग करने वाला है वो swimmer है। तो ये swimmer नदी में कूदेगा। अब देखो ये किधर कूदता है। स्टील वाटर का क्या मतलब होता है, that is speed of swimmer, speed of man with respect to river है, और speed of man with respect to river है। ये इक्वेशन नंबर ये फर्स्ट फोर है। वी एम आर जो है वो speed of man, speed of man with respect to, with respect to river है। तो ये वेलोसिटी ऑफ मैन है विथ रिस्पेक्ट टू रिवर है, अगर वेक्टर लगा के बोलोगे तो। If the swimmer make it normal to the river flow, जो आदमी है वो ऐसे कूदता है, ठीक है। द मैन जंप नॉर्मल, इस लाइन में, इस लाइन में मैन जंप करता है, दिस इज द, अब जब आदमी नदी में कूद जाता है तो this is the velocity of the man with respect to river, ये वाली वेक्टर इधर होगी, ठीक है। एंड रिवर वन किलोमीटर वाइड है, this is the river one kilometre wide, ये पूरी की पूरी जो रिवर है वो वन किलोमीटर वाइड है, यहाँ से ऐसे बताया जा रहा। तो अगर ये रिवर वन किलोमीटर वाइड है और ही रीच सेवेंटी फाइव मीटर डाउन, मतलब ये सात सौ पचास मीटर इधर पहुंचता है, इधर ये वाली डिस्टेंस है। टारगेट ओ से चला था, ए पर टारगेट बनाया था, लेकिन वो ए पे नहीं पहुंचेगा, मैं ग्राउंड से देखूंगा तो वो बी पे पहुंचेगा। ये बात आपको समझ में आ रहा प्रोजेक्ट। तो, तो ये कहता है स्पीड ऑफ द रिवर, मतलब रिवर, रिवर इधर ही फ्लो हो रही होगी, this is the river, this is the velocity of the river. तो हमें इस रिवर की स्पीड निकालनी है, स्पीड बोले तो मैग्नीट्यूड में ये निकालना। तो यहाँ एक ट्रायंगल बन गया है, तो अगर तुम देखोगे ये वाली जो वेक्टर है that is velocity of the river है, तो ये वाली वेक्टर कौन सी हो जाएगी इस ट्रायंगल में, in triangle, in triangle O A B में तुम देखोगे तो ये वाली जो ये है that is velocity of the man with respect to ground, तो ये velocity of man with respect to ground ये वाला चीज़ हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हमें ये बात निकालना है टाइम, अगर मुझे यहाँ सबसे पहले ड्रिफ्ट दिया हुआ है, तो यहाँ से ड्रिफ्ट मतलब हाँ यहाँ से ड्रिफ्ट दिया हुआ है, तो ड्रिफ्ट की वैल्यू कितनी है, तो drift is equal to A B है, और इस ड्रिफ्ट की वैल्यू सात सौ पचास मीटर दिया हुआ है, तो सात सौ पचास मीटर मतलब जीरो पॉइंट फाइव किलोमीटर ये जो है वो ड्रिफ्ट है यार, जीरो पॉइंट साठ किलोमीटर। लेकिन drift, drift is equal to by two dimensional motion है, तो एक्स एक्सिस में डिस्प्लेसमेंट निकालो तो एक्स एक्सिस की वेलोसिटी और मल्टीप्लाइड बाई टाइम कॉमन होता है टू डायमेंशनल में, तो एक्स एक्सिस की जो वेलोसिटी है वो वेलोसिटी ऑफ रिवर है और मल्टीप्लाइड बाई टाइम टी, और यह आ जाएगा zero point seven five. This is the equation number first. इसको ऐसे ही रहने देते हैं। तो सबसे पहले मैं टाइम ऑफ क्रॉसिंग निकाल लेता हूँ। तो टाइम देखो एक्स एक्सिस, अगर मैं इधर एक्स, इधर मैं वाई मानता हूँ और इधर मैं एक्स मानता हूँ, तो बी पॉइंट पर पहुँचने में, ठीक है, जो टाइम होता है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के डिस्प्लेसमेंट में सेम होता है। आई होप कि ये बात आपको पता होगा। तो टाइम इज इक्वल टू क्या होता है, तो time is equal to distance upon speed, तो डिस्प्लेसमेंट अपान स्पीड। और इसको मैं एक पर्टिकुलर एक्सिस में ही लगा रहा हूँ, तो अगर मैं इसको पर्टिकुलर एक्सिस वाई में लगा रहा हूँ तो वाई एक्सिस वाला डिस्प्लेसमेंट, तो जब ओ पर था तो बी पे पहुँच गया, तो वाई एक्सिस में डिस्प्लेसमेंट वन किलोमीटर हो गया विड्थ ऑफ द रिवर, और वाई एक्सिस में स्पीड, वाई एक्सिस में speed velocity of man with respect to river है, क्योंकि शुरू में ऐसे ही कूदा था, तो वन बाई फोर। अब इसको यहाँ से ला के रखोगे तो जीरो पॉइंट फाइव और रिवर की वेलोसिटी यहाँ से दिखने लगेगी और ये आ जाएगा वन पॉइंट फोर। तो यहाँ से वेलोसिटी ऑफ रिवर जब कैलकुलेट कर लोगे तो ये आ जाएगा थ्री किलोमीटर पर आवर। तो three kilometre per hour, this is basically the velocity of the river. तो यहाँ पर जो सोल्यूशन बनेगा वो बनेगा three. Thanks for watching this video. Bye bye, take care.